लखनों के बाद अब 36 गड के दुर्ग में भी चलती बाइक पर एक प्रेमी जोड़े के रोमेंस का वीडियो वाइरल हो रहा है वीडियो में एक जोड़े को चलती चोड़ी की बाइक पर एक दूसरे की बाहू में बाहे डाले देखा जा सकता है वीडियो का संग्यान पुलिस ने लिया और केस दर्ज करके दोनों को गिरफतार कर लिया है महीं उत्तर परदेश के गाजियाबाद में सड़क पर कार खड़ी करके फ्लाइन किस देने वाई लड़की पर पुलिस ने 17,000 रुपे का जुर्माना ठोका है पहला मामला 36 गड़ के दुर्ग जले का है वाईरल हो रहे वीडियो में लड़की को बाईक की टंकी पर लड़की की तरफ मुख कर बैठे देखा जा सकता है आसपास के गुजर रहे लोगों में से किसी ने इस वीडियो को बना लिया और शोशल मीडिया पर वाईरल कर दिया दुर्ग पुलिस ने S.P. अभिशेक बलव के मताबिक मामली का संग्यान लेकर बाईक सवार दोनों को गिरफतार कर लिया गया है जाज में ये भी सामने आया है कि बाईक के पेपर नहीं है और गारी चोरी की है पुलिस के अनुसार देड़ साल पहले देड़ लाक रुपे मुल्ले की ये बाईक एक गाउं से चोरी हुई थी जिसे आरोपित ने महज 9000 रुपे में खरीद लिया था मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गारी को जब्द कर लिया गया है और ट्रेमी जोडे पर लापरवाही से बाईक ड्राइविंग और अश्लीलता फैलाने पर आरोप भी लगाया गया है वहीं दुर्ग पुलिस का कहना है कि लाप परवाही से गाड़ी चलाने और अश्लीलता फैलाने के आरोप में दो यूवक दो यूवतियों को गिरफतार किया गया है एक अन्य मामले में उतरपरदेश के गाजियाबाद पुलिस ने सड़क पर कार खड़ी करके रील बनाने वाले एक यूवति का 17,000 रुपे का चलान किया है ये रील शाहिबाबाद थाना चेतर के एलिवेटेड रोड का बताया जा रहा है वीडियो में एक लाल बंकी स्विट कार दिखाई दे रही है जिसमें एक लड़की कभी शर्माईगी, कभी घबराएगी, कभी तो आएगी गाने पर फ्लाइंग किस देते हुए वीडियो बना रही है साहिबाबाद की ACP ने बताया है कि ट्रैफिक पुलिस द्वारा कार का 17,000 रुपे का चलान करने के साथ महिला पर पुलिस की तरफ से तहरीर दे कर केस भी तरच किया जा रहा है कौर्पलब है कि इसी महीने 15 जनवरी को लखनों में एक चलती स्कूटी पर रोमैंस अंदाज में एक प्रेमी जोड़े का वीडियो बाइरल हुआ था तब पुलिस ने स्कूटी को सीज कर दिया था और आरोपित पर केस भी तरच किया था इसके अलावा मार्च 2021 में गाजयाबाद में ही दो लड़कियों का बुलेट बाइक पर स्टंट करते वीडियो बाइरल हुआ था तब पुलिस ने बाइक का 11,000 रुपे का इचलान काटा था